बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है आफिया, आप देख रहे हैं Afia's kitchen. आज मेरे किचन में बने seekh kebab, chicken seekh kebab. तो जी हाँ जनाब, बहुत ही मज़ेदार से चिकन Seekh Kabab की रेसिपी आप लोगों से शेयर करेंगे। रेसिपी आप लोगों ने पूरी फॉलो करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने प्याज ले लिए दो मीडियम साइज़ के, रफली चॉप कर लिए इसे मोटा मोटा सा। तो साथ ही दो मीडियम साइज़ के टमाटर हैं और चार से पाँच छोटी वाली हरी मिर्चें हैं। ये सारी चीज़ें मशीन में डाल के अच्छी तरह चॉप कर लेंगे। ये देखिए सारी मशीन में मैंने डाल दी हैं। अब इनको मशीन चला के बारीक बारीक से चॉप कर लेंगे ताकि इनका पानी अच्छे से बाद में हम निकाल सकें। आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस की करें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो ये देखिए सारी चीज़ें चॉप हो चुकी हैं। अब मैंने प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो इस तरह सारी चीज़ें बारीक बारीक से चॉप कर ली हैं। अब इनका हाथ की मदद से दबा के अच्छी तरह पानी सारा निकाल देंगे। ये स्टेप बहुत ज़रूरी है, वरना कबाब सीख पे टिकते नहीं अच्छे से। तो इस तरह मैं सारे मसाले का पानी निकालते जा रही हूँ। ये देखें ये हो गया। अब मेरे पास हाफ के जी चिकन है, चिकन का कीमा है बहुत बारीक पीसा हुआ। तो ये देखिए इस तरह फाइनली पीस लिया मैंने इसको मशीन में डाल के। तो अब इसमें कुछ मसाले शामिल करेंगे, जो प्याज और ये सारी चीज़ें पीस के रखी हुई थी पानी निकाल के ये डालेंगे। साथ ही आधा कप भरी कटा हरा धनिया ये शामिल कर देंगे। ये देखिए चला गया। अब इसके साथ कुछ मसाले शामिल करेंगे, जिसमें नमक है मेरे पास वन टीस्पून, कुटी लाल मिर्च वन टेबल स्पून, भुना कुटा ज़ीरा वन टीस्पून, धनिया पाउडर है तो मेरे पास वन टेबल स्पून, कुटी मोटी मोटी सी काली मिर्च है मेरे पास वन टीस्पून, हल्दी हाफ टी स्पून। ये सारे मसाले डालेंगे इसमें। साथ ही मैं शामिल कर दूंगा अदरक लहसुन का पेस्ट वन टेबल स्पून और अच्छी तरह हाथ की मदद से मिक्स करेंगे सारी चीज़ों को। तीन से चार मिनट लगेंगे। इसी तरह हाथ से मिक्स करते जाएंगे करते जाएंगे ताकि अच्छे से मसाले हमारे सारे मिक्स हो जाएं। ये देखें नमक मुझे थोड़ा सा नमक और कुटी लाल मिर्च थोड़ी सी कम लग रही है, थोड़ी थोड़ी सी मैंने और डाल दी। आप अपने टेस्ट के मुताबिक रख सकते हैं। साथ ही मैंने वन टेबल स्पून घी डाल दिया इसमें। तो अब फिर से मसलेंगे एक दो मिनट के लिए इसे अच्छी तरह। ये वाला स्टेप बहुत ज़रूरी है, इससे बड़े अच्छा से बाइंडिंग आ जाती है इसमें। तो बहुत अच्छे से कबाब हमारे तैयार होते हैं। अब ढक के रख दूंगी मैं इसे कम से कम एक घंटे के लिए एक साइड पे। अब इसका सैलेड तैयार कर लेते हैं। स्पेशल सैलेड है इसका। तो ये बहुत बारीक बारीक से प्याज काट रही हूँ मैं। ये देखिए इस तरह प्याज को काटते जाएंगे और हाथ की मदद से सारे प्याज को खोल लेंगे अच्छी तरह। ये देखें ये हो गया। अब हाफ टी स्पून के करीब नमक लगा के इसके एक साइड पे रख दूंगी मैं थोड़ी देर के लिए। ये हो गया। अब इसका खीरा काट लेती हूँ मैं। इसी तरह स्लाइस में काटेंगे खीरे को भी। ये बहुत ही मज़े का बनता है इन कबाबों के साथ, तो आप लोगों ने ज़रूरी से ट्राई करना है। तो बनाना लाजमी है इस कबाब के साथ, बहुत ही मज़े का बनता है ये। तो ये इस तरह मैं काटती हूँ। टमाटर को भी इसी शेप में काटेंगे। ये देखिए ये हो गया। अब आधा नींबू लूँगी, इसके बीज निकाल के ये इसके ऊपर निचोड़ देंगे। प्याज़ों को मैंने धो लिया, धो के पानी निकाल दिया इसके ऊपर। अब इसके अंदर मिक्स कर देंगे।
अब क्वार्टर टी स्पून के करीब लाल मिर्च मैंने छिड़क दी इसके ऊपर और क्वार्टर टी स्पून के करीब ही मैंने नमक छिड़क दिया इसके ऊपर। अब हाथ की मदद से अच्छी तरह मिक्स करेंगे इसे। ये हो गया। अब प्लेट में निकाल के एक साइड पे रख देते हैं। ये भी हो गया। इतने में हमारा कीमा भी तैयार हो गया जो मैंने मसाले लगा के रखे हुए थे। तो ये देखिए माशाल्लाह से कीमे को मैंने निकाल लिया है। अब इसके कबाब तैयार करेंगे। सीख ले लिया मैंने एक। अब हाथ के ऊपर ऑयल लगा लेंगे पहले अच्छी तरह। अब थोड़ा थोड़ा सा कबाब मसाला उठाएंगे और गोला बनाएंगे इसका और सीख के ऊपर लगा के हल्के हल्के से इसे फैलाते जाएंगे। ये देखिए माशाल्लाह कितना अच्छा सा साइज़ आप अपनी पसंद से रख सकते हैं, बड़ा या छोटा। तो मैंने थोड़ा सा अच्छा सा फैला के लंबा सा कबाब बनाया है। तो इस तरह इस तरह हल्का हल्का सा उंगलियों की फिंगर की मदद से शेप दे लेंगे। तो ये देखिए माशाल्लाह कितने अच्छे से हमारे कबाब तैयार हो रहे हैं। इसी तरह मैं सारे कबाब तैयार कर लूँगी। ये देखिए माशाल्लाह कितने अच्छे से हमारे इस तरह मैं कबाबों को बनाती जा रही हूँ। ये देखें इस तरह सारे कबाब तैयार करने के बाद मैं इन्हें फ्राई करूँगी। तीन से चार टेबल स्पून ऑयल डालिए मैंने तवे के ऊपर और हल्का सा गर्म होने का वेट करेंगे। अब कबाब सारे उठा के इसके अंदर रखती जाऊँगी। इनका फ्राई करने का टाइम है तकरीबन पाँच से छः मिनट। ज़्यादा देर तक हम फ्राई नहीं करेंगे और मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे ताकि अच्छे से कबाब हमारे दोनों से साइडों से हल्के हल्के से सिक जाएँ। ये देखिए माशाल्लाह से कितने अच्छे अच्छे से एक साइड से फ्राई हो गए हैं, बहुत गोल्डन सा प्यारा सा कलर आ गया इनमें। तो साइड मैंने चेंज कर ली है। अब मैं इसमें थोड़ा सा धुआं दे लूँगी। एक कोयला रख दिया ताकि अच्छा सा धुआं आ जाए इसमें। ये हो गया, चार से पाँच मिनट हो गए हमारे कबाबों को भी सिकते हुए। मैं निकाल के इन्हें प्लेट में रख लूँगी। बहुत ही सॉफ्ट और जूसी से मज़ेदार से हमारे Seekh Kabab तैयार हुए हैं। तो आप लोगों ने रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है। ये देखिए माशाल्लाह कितने अच्छे लग रहे हैं और लुकिंग वाइज कितने खूबसूरत लग रहे हैं। बहुत ही मज़े की खुशबू भी आ रही है। तो इससे आप Seekh Kabab पराठा रोल भी बना सकते हैं। ग्रीन चटनी रायता के साथ आप इसे सर्व करें। सैलड जो बनाया साथ में बहुत ही मज़े का लगता है। तो आप लोगों ने रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है। चलिए इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी। मिलेंगे इंशाल्लाह अगली रेसिपी के साथ। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।